नमस्कार, मैं Brij mohan suri स्वागत कर रहा हूं आपका Brij mohan suri चैनल में। यूट्यूब चैनल Brij mohan suri आपका अपना चैनल है। ये मेरे नाम से चैनल है, परंतु ये आप सबका चैनल है। तो आइए इस चैनल में आज हम आपको नया विषय दिखाते हैं, एक ऐसा विषय जिसकी जानकारी लेकर आपका ज्ञान बढ़ेगा, आपका दिन अच्छा होगा और आपकी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के संकेत मिलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का विषय।
इसका भोग लगा साईं दौड़े दौड़े आएंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि यदि साईं बाबा को आप ये भोग लगाते हैं तो बाबा भागे चले आते हैं और आपकी प्रत्येक मनोकामना की पूर्ति करते हैं। bajre ki roti, यदि आप बाबा को bajre ki roti का भोग लगाएंगे तो बाबा बहुत प्रसन्न होते हैं। और साथ में चटनी, ये स्पेशल रोटी बनती है, सीधी बाजरे से नहीं बनानी है, थोड़ा सा फ़र्क है इसमें। तो कैसे बननी है ये मैं वीडियो मैंने डाली थी, तो मैं नीचे लिंक डाल रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप उसे क्लिक कीजिए तो आप मेरे वीडियो में पहुँच जाएंगे जहाँ हमने बताया है कि bajre ki roti का भोग कैसे लगाएं, कैसे बनाएं, क्योंकि ये साईं बाबा को बहुत प्रिय है। ये भोग बनाइए और साथ में लहसुन की चटनी या हरी मिर्च की चटनी बना लीजिए। फिर बाबा के समक्ष रखकर प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, मैं आपके समक्ष भोग रख रहा हूँ या रख रही हूँ, हमारी प्रत्येक मनोकामना पूर्ण करना और हमारे निवास पर आना और ये भोग खाकर इसको अमृत बना देना, ताकि आपका जूठा जब हम खाएं तो हम पवित्र हो जाएं और हमारे सभी कार्य पूरे हो जाएं। हे प्रभु, मैं जानता हूँ या जानती हूँ आप मेरे इर्द गिर्द ही हो, कृपया अपनी शक्तियों को हमारे समीप लाओ, इस भोजन को अमृत बनाओ ताकि मेरा परिवार बहुत आगे बढ़ सके। इस प्रकार भोग लगाइए, देखिए बहुत लाभ मिलेगा। ये ज़रूर लगाइएगा। कैसे बनाना है ये वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ देख लीजिए।
इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, मैं Brij mohan suri आपसे इजाज़त चाहता हूँ। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से ये वीडियो आपको आगे भी मिलते रहेंगे। जब आप सब्सक्राइब कर देते हैं हमारा चैनल और साथ में एक बेल का बटन आता है उसको भी दबा देते हैं, एक बार ही करना होता है, तो हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहती है।
यदि आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर कर सकते हैं, परंतु जवाब आपको पाँच या छः दिन के बाद ही मिलेगा। यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं। इसके लिए हम फीस लेते हैं जो हम गरीबों के कार्यों में इस्तेमाल करते हैं। ध्यान रखिएगा कि जब आप जन्म पत्री भेजते हैं तो हम देखते हैं, यदि उसमें कोई योग है तो समय लग जाता है, यदि योग नहीं है तो फिर इमीडिएटली उसका हम आपको बता देते हैं, परंतु यदि योग है तो अच्छे ढंग से देखकर ही बताते हैं। परंतु जन्म पत्री देखने में चार या पाँच दिन लग जाते हैं और उसके बाद फिर आपको बताया जाता है यदि उसमें योग है तो समय लगेगा, या आपको नोटिफिकेशन भेज दी जाती है कि समय लगेगा। आप जानते हैं कि हमारी जन्म पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं। आप ये भी जानते हैं कि हमारी जन्म पत्री में बहुत सारे योग होते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग विदेश में जाकर भी सेट नहीं हो पाते हैं, बहुत सारे लोगों को बच्चा नहीं होता है, बहुत सारे लोगों का काम नहीं चलता है, बहुत सारे लोगों को कर्जा रहता है, रोगी रहते हैं। क्यों रहते हैं? इन सब का समाधान हमारी जन्म पत्री में होता है। जब हम जन्म पत्री देखकर उपाय ढूंढते हैं और आप लोग उन उपायों को करते हैं तो पूरी तरह से सब कुछ ठीक होने लगता है, किसी तरह का कोई दुख नहीं रहता है। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा और आशा करता हूँ कि आप ये वीडियो अधिक से अधिक शेयर करेंगे, क्योंकि जितने लोग इसको देखेंगे उसका लाभ आपको भी मिलेगा। तो आप मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।